पिछले साल की तुलना में इस वर्ष खरीफ सीजन के दौरान अरहर, तुवर एवं मूंग के बिजाई क्षेत्र में अच्छी बढ़ोतरी हुई और मोट का रकबा भी शुरुआती गिरावट के बाद अंततः आगे हो गया, मगर उड़द का क्षेत्रफल काफी पीछे रह गए। उड़द की फसल को प्राकृतिक आपदाओं से भी नुकसान हो। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने 2024 से 25 के खरीफ कालीन दलहन फसलों का जो पहला अग्रिम उत्पादन अनुमान जारी किया है, उसमें आंकड़ों को काफी हद तक व्यावहारिक स्तर पर रखने का प्रयास किया है। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 2023 से 24 के खरीफ सीजन में राष्ट्रीय स्तर पर दलहनों का कुल उत्पादन उनहत्तर दशमलव सात चार लाख टन हुआ था, जो 2024 से 25 के खरीफ सीजन में 20,000 टन गिरकर उनहत्तर दशमलव पाँच चार लाख टन पर अटक जाने की संभावना। इसके तहत तुवर का उत्पादन चौंतीस दशमलव एक सात लाख टन से पचासी हजार टन सुधरकर पैंतीस दशमलव शून्य दो लाख टन तथा मूंग का उत्पादन ग्यारह दशमलव पाँच चार लाख टन से दो दशमलव दो नौ लाख टन बढ़कर तेरह दशमलव आठ तीन लाख टन पर पहुंचने की उम्मीद है, मगर उड़द का उत्पादन सोलह दशमलव शून्य चार लाख टन से तीन दशमलव नौ पाँच लाख टन घटकर बारह दशमलव शून्य नौ लाख टन पर सिमट जाने का अनुमान है। अन्य दलहन फसलों का उत्पादन सात दशमलव नौ नौ लाख टन से इकसठ हजार टन बढ़कर इस बार आठ दशमलव छह शून्य लाख टन पर पहुंचने की उम्मीद है। आरंभिक चरण के दौरान इस वर्ष तुवर का घरेलू उत्पादन तेजी से उछलकर चवालीस से पैंतालीस लाख टन पर पहुंच जाने का अनुमान लगाया जा रहा था, मगर कर्नाटक एवं महाराष्ट्र जैसे शीर्ष उत्पादक राज्यों के साथ गुजरात, मध्य प्रदेश एवं आंध्र प्रदेश जैसे प्रांतों में भी भारी वर्षा एवं भयंकर बाढ़ से फसल को हुए नुकसान को देखते हुए कृषि मंत्रालय ने इसका कुल नुकसान 35 लाख टन ही आंका है, जो काफी हद तक व्यावहारिक प्रतीत होता है। वैसे ये आरंभिक या पहला अग्रिम अनुमान है, जबकि आगे तीन और अनुमान जारी होने वाले हैं, इसलिए तुवर सहित अन्य दलहनों के उत्पादन आंकड़ों में बदलाव हो सकता है। मध्य प्रदेश में उड़द का रकबा घट गया था, जबकि वह इसका सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य है। Bureau report, Market Times TV.